प्रणाम दोस्तों, मैं आरोही आप सभी का दिल से welcome करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सभी सेफ होंगे एंड पॉजिटिव होंगे। आज मैं फिर से Divine Masculine की करंट एनर्जी लेके आई हूँ। करंट एनर्जी में थोड़ा सा जो मैस्कुलिन की एनर्जी दिखाई दे रही है या आपको भी फील हो रही है, खासकर फेमिनिन थोड़ा सा परेशान हो रही हैं, थोड़ा नहीं बहुत हो रही हैं, क्योंकि Divine Masculine की इस टाइम जो एनर्जी है बहुत मिस्टीरियस एनर्जी है। मिस्टीरियस मतलब कुछ समझ में नहीं आ रहा कि पल में वो बहुत पॉजिटिव बात कर रहे हैं आपसे और पल में ही वो आपसे बहुत रूडली बिहेव कर रहे हैं। मतलब आपको भी समझ से बाहर है कि आपको समझ में नहीं आ रहा है कि चल क्या रहा है। आप ऐसा नहीं है कि आप उनकी एनर्जी को ख़राब कर रही हैं, लेकिन आप वो पूरी तरह से कोशिश कर रही हैं समझने की, बैलेंस करने की, लेकिन आपके आपके एनर्जी से बाहर जा रही है बातें, क्योंकि यहाँ पे बातें इसलिए आपके आउट ऑफ कंट्रोल से बाहर जा रही हैं क्योंकि यहाँ पे जो हमारे मैस्कुलिन की एनर्जी चल रही है थोड़ा सा मिस्टीरियस एनर्जी है। और ये मिस्टीरियस एनर्जी इसलिए बन गई है जब हमारी लाइफ में अवेकनिंग टाइम आता है, ठीक है, जब हम किसी चीज़ को यानी कि बार बार हमारी लाइफ में एक एक इंसिडेंट होता रहता है, एक ही चीज़ या एक ही पैटर्न बार बार हमारी लाइफ में आ रहा होता है और हम उसे समझ नहीं रहे होते हैं और फिर भी हम वही बेवकूफ़ी वाले काम करते हैं या वही काम फिर से करते हैं और हम उस चीज़ से लेसन नहीं सीख रहे हैं। तो जब डिवाइन, जब हमारी डिवाइन का इंटरवेंशन लगता है, डिवाइन का हमारी लाइफ में जब रोल प्ले होता है, तब क्या होता है कि लाइफ की चीज़ें ना बहुत टिपिकल्ट या बहुत मिस्टीरियस हो जाती हैं। फिर जो हमारा माइंड होता है बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा डबल फेस में चला जाता है कि ना सही समझ में आता है और ना ही गलत समझ में आता है, और उसके चलते ना एनर्जी बहुत मिस्टीरियस हो जाती है। क्योंकि यहाँ पे Divine Masculine की सभी को पता है कि अवेकनिंग चल रही है, फेमिनिन की भी राइट now awakening चल रही है। और मैं ये बता चुकी हूँ पिछली वीडियो में कि अगर इस टाइम मैस्कुलिन नहीं समझते हैं अपने आप को, अपनी रियल पावर में नहीं आते हैं, अपनी एनर्जी को नहीं समझ पाते हैं, तो फिर जो एक अवेकनिंग का जो दौर गुजरेगा, यानी कि बहुत हैवी एनर्जी चलने वाली है। अगर वो जो जिन लोगों के ऊपर है ये, जो अपनी लाइफ के डिसीज़न नहीं ले पा रहे हैं, अपना स्टैंड नहीं ले पा रहे हैं, और आप यानी कि हम हम खुद कौन हैं वो नहीं समझ पा रहे हैं, या फिर वो इस जर्नी की रियलिटी को नहीं समझ पा रहे हैं, अपनी जर्नी की रियलिटी को नहीं समझ पा रहे हैं, और फेक मास्क लगा के एक फेक आइडेंटिटी पर वो लाइफ को सर्वाइवर कर रहे हैं या लाइफ को जी रहे हैं, लाइफ में लोगों के साथ अपना काम कर रहे हैं। तो ऐसे काम नहीं चलने वाला। जब तक इंसान या कोई भी इंसान हो या कोई भी हो, तब तक हम अपनी रियल आइडेंटिटी में नहीं आते हैं, तब तक हमारी लाइफ में इश्यूज चलते रहते हैं, तब तक हमारी लाइफ में अप्स एंड डाउन आते रहते हैं। तो वही ये एनर्जी हमारे मैस्कुलिन के ऊपर चल रही है। तो यहाँ पे थोड़ी सी मैस्कुलिन की जो एनर्जी है राइट now बहुत अजीब सी एनर्जी है, क्योंकि कभी तो वो बहुत पॉजिटिव वे में काम कर रहे हैं, बहुत आपको हो सकता है कि आपको बहुत सारी चीज़ों के बारे में पॉजिटिव पॉजिटिव आपको क्लियरिटी दे दें, या फिर दूसरे ही पल वो आपसे झगड़ा कर रहे हैं, या दूसरे ही पल आपको वो ब्लॉक कर रहे हैं, दूसरे ही पल बिना कुछ कहे आपके ही वो आप पर हावी हो गए हैं, या बिना कुछ कहे वो आपसे झगड़ा कर रहे हैं। तो यहाँ पे फेमिनिन को ना परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। फेमिनिन को यहाँ पे समझना होगा कि ये एक ऐसी एनर्जी है जहाँ पे हमारे मैस्कुलिन सफ़र कर रहे हैं, इस एनर्जी से डील कर रहे हैं। तो जितना हो सके हमारी फेमिनिन को क्या करना है, बैलेंस क्रिएट करना है। अगर इन केस यहाँ पे फेमिनिन भी अनबैलेंस क्रिएट करती है या वो भी हाइपर हो जाती है डिवाइन से या इस जर्नी से फेथ हटाती हैं या ब्लेम करती हैं यूनिवर्स को कि सबसे मतलब गुस्सा करती हैं, तो आपकी लाइफ की जो चीज़ें हैं वो और ज़्यादा उलझेंगी, सुलझेंगी नहीं। क्यों? क्योंकि आप यानी कि अगर हम दोनों में से यानी कि आप और आपके पार्टनर में से कोई एक भी अगर बैलेंस में रहता है तो हम दूसरी एनर्जी को बैलेंस कर लेते हैं। क्योंकि कहते हैं ना कि एक अगर सही होता है, एक पॉजिटिव वे में चलता है, तो हम दूसरे को भी उसी रास्ते पे ले आते हैं। लेकिन अगर दोनों ही उसी रास्ते पे चल रहे हैं तो फिर कौन लेके आएगा? आप दोनों की जिम्मा जिम्मेदारी जो है एक दूसरे के ऊपर है। तो अगर आप दोनों ही उस पानी में मतलब पानी में जा रहे हो या फिर उस एनर्जी में जा रहे हो, तो फिर आप दोनों को कौन बाहर निकालेगा? तो एक दो एक को बैलेंस होना बहुत ज़रूरी है। मैं जानती हूँ फैमिली को बीच बीच में थोड़ा सा ट्रिगर आता है और ख़ासकर आपको कल से बहुत ट्रिगर मिले हैं, कल नाइट से आपको ट्रिगर मिल रहे हैं, मॉर्निंग में भी आपको मिले हैं, लेकिन फिर भी आप गज़ब से बैलेंस कर रही हैं। मैं आपको इस चीज़ के लिए बहुत अप्रिशिएट करती हूँ कि आप इस चीज़ के लिए अपने आप को बहुत बैलेंस करके रखी हैं। लेकिन फिर भी मैं आपको यही सजेस्ट कर रही हूँ फेमिनिन कि आपको बैलेंस साधना है। मैं आपको बल्कि यही कहूँगी कि इस इस पोर्टल की एनर्जी में किसी से उलझने के बजाय, किसी की एनर्जी में जाने के बजाय अपने अपनी एनर्जी पे, अपनी अपनी स्पेस पे स्पेस पे रह कर के अपनी एनर्जी को लर्न करो, अपने आप को मेडिटेशन से जोड़ो, क्योंकि ये जो टाइम है यहाँ पे हमें मेडिटेशन ही बचा सकता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग है, बहुत ज़्यादा सराउंडिंग की जो एनर्जी है टॉक्सिक एनर्जी है, जिससे डील करना बहुत ही बहुत ही मतलब बहुत रेयर एनर्जी चल रही है। मतलब कि अगर आपने सिर्फ, अगर अगर सो फॉर एग्जांपल आप बस मुस्कुरा गए हैं तो आपके मुस्कुराने पे भी बहुत सारा इशू हो जाएगा। कुछ इस तरह की एनर्जी है, यानी कि आपको बार बार पुश किया जाएगा कि आप ट्रिगर में आएँ या आप अपनी रियल आइडेंटिटी को छोड़ के आप उस उस एनर्जी में आएँ जो आपका शैडो है, जो आपकी जो आपकी मतलब जो आपकी सेल्फ है ही नहीं, जो आपकी एनर्जी है ही नहीं, वो एनर्जी आप टैप इन करें। तो ये सारी एनर्जी ना जनरेट हो रही है ताकि आप अपनी उस एनर्जी से भटके जहाँ पे आप चल रहे हैं और आप अपनी एनर्जी से हट के दूसरी एनर्जी में आए। क्योंकि ये जो पोर्टल की एनर्जी है, मैंने सभी को पहले कहा था कि इतनी ईजिली नहीं है, और लेकिन इसमें यूनियन है, यूनियन है, मतलब यूनियन तो पॉसिबल है, लेकिन इस एनर्जी से डील करना होगा। जैसे एक हम अपनी लाइफ में हम गेम्स खेलते हैं तो कुछ पजल्स हमें सॉर्ट आउट करने होते हैं, तो इसी तरह से ये इस जर्नी के पजल्स हैं जहाँ पे हमें बड़े सावधानी से एनर्जियों को समझ के उनको let go करके अपनी सेंटर पॉइंट पे आना है, अपनी एनर्जी के सेंटर पॉइंट पे हमें लौटना है। वही इस एनर्जी का मीनिंग है। तो ये आपके साथ मेडिटेशन से ही होगा, तो बिना मेडिटेशन के आप ये नहीं कर पाएंगे। और यहाँ पे मैस्कुलिन बहुत कोशिश कर रहे हैं अपने हर चीज़ को सॉर्ट आउट करने की, लेकिन मैस्कुलिन की भी गलती नहीं है, ना ही फेमिनिन की है, क्योंकि एनर्जी ही मैसिव लगी हुई है। मैसिव मतलब बहुत हायर अवेकनिंग चल रही है, जहाँ पे दिल दिमाग कोई काम नहीं कर रहा है, बस एक तरह से आइसोलेशन वाली एनर्जी चल रही है, जहाँ पे कभी तो बहुत अच्छी एनर्जी है, कहीं पे बहुत ही डिप्रेशन वाली एनर्जी है। तो इस एनर्जी के बीच में हमारे मैस्कुलिन जो हैं टैप इन कर रहे हैं। साथ में Divine Masculine की तरफ से आपके लिए एक चैनल मैसेज है जो मैं आ, कमेंट कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगी, ठीक है, आप वहाँ पे देख लेना, उनकी तरफ से आपके लिए चैनल मैसेज है। और मे बी आपको उस मैसेज I mean channeling से आपको थोड़ी सी राहत मिले उस सॉन्ग से, क्योंकि वहाँ पे आपके लिए आंसर्स हैं, ठीक है। तो अपने आप को बिल्कुल भी फंसाना नहीं है, घबराना नहीं है, टेंशन नहीं लेना है, डाउटफुल एनर्जी में नहीं आना है, बैलेंस को क्रिएट करना है। तो या ये है आपके लिए चैनलिंग। I hope आपके साथ में रेजोनेट हुई है हुई है तो प्लीज़ मुझे लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। इसी के साथ चलती हूँ, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। Bye bye.